नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह।
आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। भारत और अमेरिका ने प्रौद्योगिकी आधारित पहल, महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकी के लिए पहल iCET के माध्यम से रणनीतिक साझेदारी की दिशा में कदम आगे बढ़ाया। इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी और पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स एक्सप्लोरेशन एक्सटेंशन अनुबंध का आदान प्रदान किया। याया-त्सो लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल होगा। सुप्रीम कोर्ट ने हाथियों की सुरक्षा के लिए वैधानिक निकाय पर केंद्र से जवाब मांगा और संघीय बजट 2023-24 के माध्यम से अमृत काल के लिए विज़न संसद में प्रस्तुत किया गया। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। भारत और अमेरिका ने प्रौद्योगिकी आधारित पहल, महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकी के लिए पहल के माध्यम से रणनीतिक साझेदारी की दिशा में कदम आगे बढ़ाया है। iCET के कई उद्देश्य हैं, जैसे कि ये दोनों देशों को विश्वसनीय प्रौद्योगिकी भागीदारों के रूप में स्थापित करता है। ये लक्ष्य प्रौद्योगिकी मूल्य श्रृंखलाओं का निर्माण करके तथा वस्तुओं के सह विकास और सह उत्पादन का समर्थन करके प्राप्त किया जाएगा। इसमें एक स्थायी तंत्र के माध्यम से विनियामकीय प्रतिबंधों, निर्यात नियंत्रणों और गतिशीलता संबंधी बाधाओं को दूर करना शामिल है। iCET पर पहली वार्ता के दौरान दोनों पक्षों ने द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ाने के लिए कई कार्यक्रमों की घोषणा की है और ये कार्यक्रम है नवाचार पारितंत्र को मजबूत करना। उदाहरण के लिए अनुसंधान में और औद्योगिक सहयोग को सुविधाजनक बनाने के लिए भारत अमेरिका क्वांटम समन्वय तंत्र की स्थापना की जाएगी। दूसरा कार्यक्रम है रक्षा नवाचार और प्रौद्योगिकी सहयोग को बढ़ावा देना। उदाहरण के लिए भारत तथा अमेरिका के रक्षा स्टार्टअप्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए एक नया इनोवेशन ब्रिज लॉन्च किया जाएगा। तीसरा कार्यक्रम है रेजिलिएंट सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखलाओं का निर्माण करना। उदाहरण के लिए टास्क फोर्स द्वारा तत्परता आकलन विकसित किया जाएगा। इस टास्क फोर्स में भारत का semiconductor mission, India electronic semiconductor association और यूएस सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री एसोसिएशन शामिल होंगे। अन्य क्षेत्रों में भी इस तरह की पहलें शुरू की जाएंगी। जैव प्रौद्योगिकी, एडवांस मटेरियल और रेयर अर्थ प्रोसेसिंग तकनीक जैसे क्षेत्रों की पहचान भविष्य में सहयोग के क्षेत्र के रूप में की गई है। iCET से प्राप्त होने वाले संभावित लाभों की बात करें तो इस पहल के माध्यम से हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों में भारत के लिए निर्यात संबंधी बाधाएं कम हो सकती हैं। भारत और अमेरिका के स्टार्टअप इकोसिस्टम के बीच संपर्कों को मजबूती मिल सकती है। परस्पर विश्वास पर आधारित एक खुले, सुलभ और सुरक्षित प्रौद्योगिकी पारितंत्र को बढ़ावा मिल सकता है। अंतरिक्ष क्षेत्र में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन और नासा मानव अंतरिक्ष उड़ान के अवसरों, नासा की कमर्शियल लूनर पेलोड सर्विसेज परियोजना और स्टेम टैलेंट एक्सचेंज पर एक साथ कार्य करेंगे। इसके अलावा विज्ञान, इंजीनियरिंग, प्रौद्योगिकी और गणित में भी इसके लाभ होंगे। एसोसिएशन ऑफ अमेरिकन यूनिवर्सिटीज और आईआईटी सहित प्रमुख भारतीय शिक्षण संस्थानों की एक संयुक्त टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। ये टास्क फोर्स अनुसंधान और विश्वविद्यालय स्तर पर भागीदारी के लिए सिफारिश करेगी। इसके अलावा अगली पीढ़ी के दूरसंचार में भी ये मददगार सिद्ध होगी। दूरसंचार और विनियमों पर सार्वजनिक निजी संवाद को शुरू किया जाएगा। इसके अलावा विश्वसनीय स्रोतों का उपयोग करते हुए 5G या 6G और ओपन रैन में सहयोग को आगे बढ़ाया जाएगा। आइए अब बात करते हैं पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स की। इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी और पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स एक्सप्लोरेशन एक्सटेंशन अनुबंध का आदान प्रदान किया। इस अनुबंध पर शुरुआत में 2002 में 15 साल की अवधि के लिए हस्ताक्षर किए गए थे और बाद में ISA ने अनुबंध की समय सीमा को दो बार 2017 और 2022 में पाँच साल की अवधि के लिए बढ़ा दिया था। भारत को पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स अन्वेषण के लिए मध्य हिंद महासागर बेसिन में लगभग पिछहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र सौंपा गया है। पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स छोटे आलू जैसे दिखने वाले खनिजों के गोलाकार संचयन को कहा जाता है। ये मैग्नीज, निकल, कोबाल्ट, तांबा और आयरन हाइड्रोक्साइड जैसे खनिजों से बने होते हैं। इनका बहुत ज्यादा आर्थिक और सामरिक महत्व है। ISA एक स्वायत्त अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसे उन्नीस सौ बयासी के संयुक्त राष्ट्र समुद्र विधि अभिसमय के तहत गठित किया गया है। आपको बता दें कि international sea bed authority deep sea mining के लिए क्षेत्र आवंटित करता है। डीप सी माइनिंग समुद्र नीतल यानी महासागर में 200 मीटर की गहराई में खनिज निक्षेपों को प्राप्त करने की प्रक्रिया है। भारत उन्नीस सौ सत्तासी में पायोनियर इन्वेस्टर का दर्जा प्राप्त करने वाला पहला देश था। डीप सी माइनिंग का महत्व इसलिए भी है क्योंकि पॉलीमेटलिक नोड्यूल से निकाली गई धातुओं का उपयोग इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों, स्मार्टफोन, सोलर पैनल आदि में किया जाता है। इसके अलावा आवंटित क्षेत्र में उपलब्ध पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स भंडार के केवल 10% का ही उपयोग करके भारत अगले 100 वर्षों तक अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है। हालाँकि डीप सी माइनिंग से संबंधित कई चिंताएँ भी हैं, जैसे कि डीप सी माइनिंग पारितंत्र को अपरिहार्य और अपरिवर्तनीय क्षति पहुँचा सकती है। इसका समुद्री प्रजातियों पर घातक प्रभाव पड़ सकता है, जिससे ईंधन के रिसाव और इसके फैलाव जैसी दुर्घटनाओं का खतरा बना रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने हाथियों की सुरक्षा के लिए वैधानिक निकाय पर केंद्र से जवाब मांगा है। वर्ष 2010 में एलिफेंट टास्क फोर्स ने गज रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। इस रिपोर्ट में हाथियों की आबादी को बचाने और संरक्षित करने के लिए कई सिफारिशें की गई थीं। इनमें सबसे महत्वपूर्ण है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की तर्ज पर एक वैधानिक राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण के गठन की सिफारिश। एशियाई हाथियों को एलिफस मैक्सिमस नाम के वैज्ञानिक नाम से भी जाना जाता है। ये वन्य जीवन और जैव विविधता के अस्तित्व में प्रमुख भूमिका निभाने वाली एक की स्टोन प्रजाति है। आईयूसीएन में इसे एंडेंजर्ड की स्थिति प्राप्त है। इसके अलावा ये प्रवासी प्रजातियों के कन्वेंशन के परिशिष्ट एक में शामिल है। ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस की अनुसूची एक में सूचीबद्ध है। आपको बता दें कि एशियाई हाथियों की 60 प्रतिशत से ज्यादा आबादी भारत में पाई जाती है। एशियाई हाथियों से संबंधित कुछ चिंताएं भी हैं, जैसे कि लगातार मानव हाथी संघर्ष और हाथियों की अप्राकृतिक तरीके से होने वाली मौतों की संख्या बहुत ज्यादा है। दिसंबर 2022 तक भारत में ट्रेन दुर्घटनाओं, करंट लगने, अवैध शिकार और जहर देकर मारने के कारण लगभग चार सौ चौरानवे हाथियों का अस्तित्व समाप्त हुआ है। हाथियों की सुरक्षा के लिए शुरू की गई पहलों की बात करें तो वर्ष उन्नीस में प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू किया गया था। ये देश में वन्य जीवों और इनके पर्यावासों के प्रबंधन के लिए शुरू की गई एक केंद्र प्रायोजित योजना है। वर्ष 2010 में हाथी को भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित किया गया था। केंद्र सरकार ने 33 हाथी रिजर्व को मंजूरी दी है, जो लगभग अस्सी हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत हैं। वर्ष 2022 में उत्तर प्रदेश में तराई हाथी रिजर्व की स्थापना की गई थी। एलिफेंट टास्क फोर्स द्वारा कई सिफारिशें की गई, जैसे कि बेहतर गवर्नेंस मॉडल को स्थापित करना चाहिए, राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण का गठन करना चाहिए और शीर्ष स्तरों पर सीधी भर्ती को प्रोत्साहित करने की जरूरत है। अनुसंधान और निगरानी प्रणाली में सुधार करने चाहिए। राष्ट्रीय हाथी संरक्षण प्राधिकरण के नेतृत्व में consortium for elephant research and estimation द्वारा राष्ट्रीय हाथी बेसलाइंस और अनुमान प्रोटोकॉल को स्थापित करना चाहिए। एलिफेंट रिजर्व रिसर्च स्टेशनों के माध्यम से दीर्घकालीन समर्पित अनुसंधान को बढ़ावा देना चाहिए। संरक्षित क्षेत्रों से सटे हाथियों के पर्यावासों में ओपन एयर फॉरेस्ट लैब्स स्थापित करनी चाहिए और इन लैब्स के संचालन के लिए उत्कृष्टता के संस्थानों की पहचान करना जरूरी है। वहीं हाथी भू परिदृश्य को संरक्षित किया जाना चाहिए। एलिफेंट रिजर्व की सीमाओं को व्यवहारिक बनाना चाहिए। अधिक मानव आबादी वाले क्षेत्रों को इसमें शामिल नहीं करना चाहिए। एलिफेंट रिजर्व के बाकी हिस्सों और प्राथमिकता वाले गलियारों से होकर गुजरने वाले रास्तों को स्लो गो क्षेत्र घोषित करना चाहिए। इसके अलावा इन आरक्षित क्षेत्रों में नो गो क्षेत्रों को संरक्षित क्षेत्र नेटवर्क या महत्वपूर्ण वन्यजीव पर्यावास स्थल या फिर अन्य संरक्षण क्षेत्रों के रूप में शामिल किया जाना चाहिए और मानव हाथी संघर्ष को कम करने के प्रयास करने के लिए प्रोटोकॉल्स विकसित करने चाहिए और उनकी देखरेख करने के लिए उच्च संघर्ष क्षेत्र न्यूनीकरण टास्क फोर्स गठित करने की जरूरत है। इसके अलावा जानवर को मारा नहीं जाना चाहिए, उन्हें पकड़ा जाए या फिर अन्य जगह स्थानांतरित किया जाए। मानक लागू होने तक एलिफेंट प्रूफ ट्रेंच और बाड़ लगाने पर रोक लगाई जानी चाहिए। एलिफेंट प्रूफ ट्रेंच मनुष्यों के आने जाने के लिए खाईनुमा रास्ते बनाए जाते हैं, जिससे हाथी उन्हें पार नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा अवैध शिकार को रोकना चाहिए। प्रेरित स्थानीय युवाओं को अग्रिम पंक्ति के कार्मिकों के रूप में तैनात करना चाहिए और खुफिया जानकारी एकत्र करने तथा वन्यजीव अपराध रोधी तकनीकों को बढ़ावा देने की जरूरत है। अगला टॉपिक जैव विविधता से संबंधित है।
याया-त्सो लद्दाख का पहला जैव विविधता विरासत स्थल होगा। स्थानीय जैव विविधता प्रबंधन समिति इस क्षेत्र की पंचायत और सिक्योर हिमालय परियोजना ने याया-त्सो को लद्दाख का पहला BHS घोषित करने का निर्णय लिया है। याया-त्सो बड़ी संख्या में पक्षियों के लिए नेस्टिंग पर्यावास स्थल है। इनमें बार हेडेड गूज, काली गर्दन वाला सारस और ब्राह्मणी बतख आदि शामिल है। ये भारत में काली गर्दन वाले सारस के सर्वाधिक ऊंचाई वाले ब्रीडिंग स्थलों में से एक है। जैव विविधता विरासत स्थल समृद्ध जैव विविधता वाले विशेष और पारिस्थितिक रूप से संवेदनशील पारितंत्र हैं। जैव विविधता अधिनियम 2002 के तहत राज्य सरकारों को स्थानीय निकायों से परामर्श के बाद जैव विविधता की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्षेत्रों को जैव विविधता विरासत स्थलों के रूप में अधिसूचित करने का अधिकार है। जैव विविधता विरासत स्थल के लिए मानदंडों की बात करें तो ऐसे क्षेत्र में प्रजातियों की अधिक विविधता हो, ऐसी प्रजातियों की स्थानिकता विद्यमान हो, दुर्लभ स्थानिक खतरे वाली प्रजातियों की उपस्थिति हो, कीस्टोन प्रजातियां पाई जाती हों और उद्विकास के महत्व वाली प्रजातियां पाई जाती हों। भारत में कुल 36 BHS हैं। वर्ष 2022 में ओडिशा की महेंद्रगिरी पहाड़ी इस सूची में शामिल किए जाने वाला नवीनतम स्थल है। और इसी के तहत सिक्योर हिमालय की भी बात करते हैं। ये पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय तथा संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की एक संयुक्त परियोजना है। ये वैश्विक पर्यावरण सुविधा द्वारा वित्त पोषित है। इसका उद्देश्य हिमालय में अधिक ऊंचाई वाले पारिस्थितिक तंत्रों का संरक्षण और सुरक्षा करना है। जैव विविधता अधिनियम 2002 तीन स्तरीय संरचना की स्थापना करता है, जिसमें राष्ट्रीय स्तर पर जैव विविधता प्राधिकरण, राज्य स्तर पर राज्य जैव विविधता बोर्ड और स्थानीय स्तर पर जैव विविधता प्रबंधन समितियां हैं। अगला टॉपिक बजट से संबंधित है। संघीय बजट 2023-24 के माध्यम से अमृत काल के लिए विजन संसद में प्रस्तुत किया गया। बजट भविष्य की निर्धारित अवधि के लिए राजस्व और व्यय का अनुमान होता है। इसका उपयोग सरकारों, व्यवसायों और किसी भी आय स्तर के व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 112 के तहत संघीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। ये वित्तीय वर्ष 1 अप्रैल से 31 मार्च के लिए सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और खर्च का विवरण होता है। अमृतकाल ये इसलिए है क्योंकि इस समय में समावेशी विकास, अंतिम छोर तक पहुंचना, आधारभूत ढांचा और निवेश, क्षमताओं का उपयोग, हरित समृद्धि, युवा शक्ति और वित्तीय क्षेत्र पर बल दिया जाएगा। संघीय बजट में केवल एक दस्तावेज नहीं होता है, बल्कि ये तेरह दस्तावेजों का एक समूह होता है। संविधान के अनुच्छेद 112, 13 और 110 ए के जरिए तीन दस्तावेज, वार्षिक वित्तीय विवरण, अनुदानों की मांग और वित्त विधेयक अनिवार्य किए गए हैं। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 के अनुसार दो दस्तावेज प्रस्तुत किए जाते हैं। पहला है समष्टि अर्थशास्त्र फ्रेमवर्क विवरण, दूसरा है मध्यावधि राजकोषीय नीति सह राजकोषीय नीति रणनीति विवरण। अन्य दस्तावेज व्याख्यात्मक विवरणों की प्रकृति के होते हैं। ये अनिवार्य दस्तावेजों का समर्थन करते हैं। अमृत काल के लिए विजन एक सशक्त और समावेशी अर्थव्यवस्था की बात करता है। ये भारत के अमृत काल का पहला बजट है। इसके विजन में मजबूत लोक वित्त और मजबूत वित्तीय क्षेत्र के साथ प्रौद्योगिकी संचालित तथा ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था शामिल है।
साथ ही वर्तमान संघीय बजट सात प्राथमिकताओं द्वारा निर्देशित है। ये प्राथमिकताएं एक दूसरे की पूरक हैं और सप्तऋषि के रूप में कार्य करती हैं। इन प्राथमिकताओं का जिक्र हमने अभी किया है। अमृत काल की इन प्राथमिकताओं की बात करें तो ये है समावेशी विकास, अंतिम छोर तक पहुंचना, आधारभूत ढांचा और निवेश, क्षमताओं का उपयोग, हरित समृद्धि, युवा शक्ति और वित्तीय क्षेत्रक आदि। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। न्यू स्टार्ट संधि, नई सामरिक हथियार कटौती संधि यानी न्यू स्टार्ट अमेरिका और रूस के बीच संपन्न एक समझौता है। इस समझौते के माध्यम से दोनों देशों के लिए सामरिक हथियारों की सीमा निर्धारित की गई है। इस समझौते के तहत सामरिक आक्रामक हथियारों की संख्या को सीमित किया गया है। इसके अंतर्गत दोनों पक्ष हथियारों की निर्धारित संख्या का तब तक पालन करने के लिए बाध्य हैं जब तक कि ये संधि प्रभावी रहती है। इसमें सामरिक परमाणु हथियार, लॉन्चर और भारी बम वर्षक शामिल हैं। न्यू स्टार्ट संधि पर 2010 में हस्ताक्षर किए गए थे। इस संधि ने रूस और अमेरिका द्वारा तैनात किए जा सकने वाले परमाणु हथियारों की संख्या 1550 तक सीमित कर दी है। वर्ष 2021 में इस संधि की अवधि को 2026 तक बढ़ा दिया गया था। अनुवर्ती सार्वजनिक निर्गम यानी follow on public offer FPO. Adani समूह ने अपना एफपीओ रद्द कर दिया है। एफपीओ को द्वितीयक निर्गम के रूप में जाना जाता है। एफपीओ आरंभिक सार्वजनिक निर्गम यानी आईपीओ के बाद निवेशकों को शेयरों का अतिरिक्त निर्गमन है। ये स्टॉक एक्सचेंज में पहले से सूचीबद्ध स्टॉक होते हैं। इन्हें कई उद्देश्यों के लिए जारी किया जाता है। बेसिकली इनको इक्विटी बेस में विविधता लाने के लिए, कंपनी के विस्तार के लिए अतिरिक्त पूंजी जुटाने के लिए और ऋण का भुगतान करने के लिए जारी किया जाता है। एफपीओ के जो प्रकार हैं उनकी बात करें तो वो है, एफपीओ के तीन प्रकार होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिल्यूटिव एफपीओ की। इसके तहत कंपनी पूंजी जुटाने के लिए जनता को अतिरिक्त नए शेयर जारी करती है। दूसरा है नॉन डिल्यूटिव एफपीओ। इसके तहत सबसे बड़े शेयर धारक अपने मौजूदा निजी शेयरों को जारी करते हैं। तीसरा है एट द मार्केट एफपीओ. इसके तहत कंपनियों को रियल टाइम में शेयरों के मौजूदा बाजार मूल्य पर पूंजी जुटाने की अनुमति प्रदान की जाती है। बाल मित्र, ये एक व्हाट्सएप चैटबॉट है। इसे दिल्ली बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने लॉन्च किया है। चैटबॉट वास्तव में कंप्यूटर का एक प्रोग्राम होता है। ये ग्राहकों के सवालों को समझता है और फिर उनके जवाब देता है। इसके लिए ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग का इस्तेमाल करता है। ये चैटबॉट लोगों और बाल अधिकार समूह के बीच संचार को सक्षम करेगा। इसका उद्देश्य बच्चों और उनके अधिकारों से संबंधित अलग अलग मामलों पर प्रामाणिक जानकारी प्रदान करना है। इसके अलावा ये इसके माध्यम से रिपोर्ट किए गए मामलों की गोपनीयता भी सुनिश्चित करता है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग C A Q M. C A Q M ने दिल्ली के समग्र वायु गुणवत्ता सूचकांक में हुए उल्लेखनीय सुधार के आलोक में समीक्षा बैठक का आयोजन किया है। सी ए क्यू एम की स्थापना दिल्ली एनसीआर और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता के प्रबंधन के लिए केंद्र सरकार ने की थी। इसे वायु गुणवत्ता सूचकांक के आसपास की समस्याओं के बेहतर समन्वय अनुसंधान, पहचान और समाधान तथा उससे जुड़े या उसके लिए प्रासंगिक मामलों के लिए गठित किया गया है। इसकी स्थापना राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021 के तहत की गई है। इसने पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण प्राधिकरण ईपीसीए का स्थान लिया है। ईपीसीए को अब भंग कर दिया गया है। टर्नर सुचस हिंगले थालाटोसुचियन। जीवाश्म विज्ञानियों ने प्राचीन समुद्री मगरमच्छ टर्नर सुचस हिंगेलिए के जीवाश्मों की खोज की है। ये जीव अपने युग का एकमात्र पूर्ण थालाटोसुचियन था। थालाटोसुचियन आधुनिक समय के मगरमच्छों के प्राचीन संबंधी हैं। ये प्रजाति प्रारंभिक जुरासिक अर्थात प्लिन्सबेचियन काल की है। ये लगभग एक मिलियन वर्ष पूर्व अस्तित्व में थी। जीवाश्म विज्ञानियों के मुताबिक थालाटोसुचियन पहली बार ट्रायसिक काल में अस्तित्व में आए थे। हालाँकि ट्रियासिक काल के अंत में ये जीव सामूहिक विलोपन से बच गए थे। अगला टॉपिक है प्रारूप वैश्विक महामारी समझौता। इसे आमतौर पर महामारी संधि के रूप में जाना जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के शुरुआती प्रारूप में वैक्सीन इक्विटी पर बात की गई है और इसके तहत ये कहा गया है कि विकसित किए गए परीक्षणों, टीकों या उपचारों के 20 प्रतिशत को गरीब देशों में इस्तेमाल के लिए आरक्षित किया जाए। जीवन रक्षक दवाओं और टीकों तक व्यापक पहुँच के लिए महामारी के दौरान बौद्धिक संपदा अधिकारों से छूट दी जाए। राहत या उपचार सामग्री के बेहतर और निष्पक्ष वितरण के लिए राहत या उपचार सामग्री के बेहतर और निष्पक्ष वितरण के लिए नए WHO वैश्विक महामारी आपूर्ति श्रृंखला और लॉजिस्टिक्स नेटवर्क का निर्माण किया जाए। घंटों के भीतर रोगजनकों और जीनोमिक अनुक्रमों को साझा करने के लिए WHO pathogen access and benefit sharing system की स्थापना की जाए। वैक्सीन इक्विटी का मतलब है कि सभी देशों में उनकी आवश्यकताओं के आधार पर और उनकी आर्थिक स्थिति पर ध्यान दिए बिना टीकों का आवंटन किया जाना चाहिए। अगला टॉपिक है एसएसएलवी यानी लघु उपग्रह प्रक्षेपण यान। इसरो ने एसएसएलवी डी वन मिशन की असफलता का कारण उड़ान के दौरान थोड़े ही समय के लिए हुए कंपन से हुई गड़बड़ी को बताया है। S S L V D one पिछले साल अगस्त में अपने पहले प्रक्षेपण के दौरान विफल हो गया था। S S L V D two को 2023 की पहली तिमाही में प्रक्षेपित किया जाना निर्धारित है। इसरो के एस एस एल वी को मिनी, माइक्रो और नैनो उपग्रहों के लिए लॉन्च ऑन डिमांड प्लेटफॉर्म के रूप में डिजाइन किया गया है। ये एक तीन चरण वाला प्रक्षेपण यान है। इसमें सभी ठोस प्रणोदन चरण और टर्मिनल चरण के रूप में तरल प्रणोदन आधारित वेलोसिटी ट्रिमिंग मॉड्यूल है। प्रक्षेपण यान की अन्य विशेषताओं की बात करें तो इसमें कम टर्न अराउंड समय है। ये कई उपग्रहों को ले जाने में सक्षम है। इसके अलावा प्रक्षेपण के लिए इसमें न्यूनतम अवसंरचना की जरूरत है।
और आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। म्यांमार, जिसकी राजधानी नेपीडा है। म्यांमार में सैन्य शासन के दो साल पूरे हो गए हैं और यहाँ 2021 में निर्वाचित सरकार को सैन्य तख्ता पलट के जरिए गिरा दिया गया था। म्यांमार की सीमा उत्तर और उत्तर पूर्व में चीन से, पूर्व में लाओस, दक्षिण पूर्व में थाईलैंड, पश्चिम में बांग्लादेश और उत्तर पश्चिम में भारत से लगती है। अंडमान सागर इसके दक्षिण में और बंगाल की खाड़ी दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है। म्यांमार की सबसे ऊंची चोटी माउंट खाकाबो है और इसकी मुख्य नदियां हैं इरावदी और सालवीन, जिसको थानलवीन भी कहा जाता है। अगला महत्वपूर्ण स्थल है लेबनान, जिसकी राजधानी बेरूत है। लेबनान ने अपनी आधिकारिक विनिमय दर का नब्बे प्रतिशत अवमूल्यन किया है। लेबनान लेवांत क्षेत्र में एक पहाड़ी देश है। ये भूमध्य सागर के पूर्वी तट पर स्थित है। ये मध्य पूर्व क्षेत्र के एक हिस्से के रूप में इजराइल और सीरिया के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है। ये साइप्रस के साथ अपनी समुद्री सीमा साझा करता है। लेबनान का उच्चतम बिंदु कुरनत अस सौदा है और निम्नतम बिंदु भूमध्य सागर है। यहाँ की सबसे बड़ी नदी लितानी नदी है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।